हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? यहाँ पे मैं तैयारी कर रही हूँ। तैयारी क्या मतलब अभी तो नहीं बनाऊँगी, ये शाम में बनाऊँगी, लेकिन अभी मैंने थोड़ी सी तैयारी करके रख दूँगी। मूली है, मूली के पत्ते हैं। इसकी जो भुर्जी होती है बहुत टेस्टी लगती है और इसके पराठे भी जैसे भुर्जी बना के, जैसे गोभी को करते हैं ना, भून लेते हैं फिर उसके पराठे बनाते हैं, इसके भी इस तरीके से बनाओ, भुर्जी बना लो और फिर उसको भर लो पराठों में, बहुत टेस्टी लगते हैं। और सर्दियाँ तो देखो है ही पराठों की, आप अच्छे अच्छे टेस्टी टेस्टी पराठे खा सकते हैं बहुत सारी चीज़ों के, मूली के और इस तरीके से मूली वाली भुर्जी के, गोभी के। सिर्फ आलू के पराठे का ऑप्शन नहीं होता है, बहुत सारे पराठे, मेथी हो गया, बथुआ हो गया, पालक हो गया, बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं और बहुत टेस्टी भी लगती है और हेल्दी भी होती हैं। तो यहाँ पर जो है बस फिर मैंने वो सारा निपटाया, निचोड़ के रखी, क्योंकि उसको निचोड़ के ही करना होता है। मुझसे जितना निचोड़ा, क्योंकि सच बताऊँ इतना सारा घर का काम किया, झाड़ू पोछा वगैरह, फिर मैं नहाई, फिर ये उबल गया था, फिर इसको निचोड़ना मेरे हाथ जवाब दे रहे थे, बिल्कुल भी मन नहीं था और बहुत दुख रहे थे हाथ, तो जितना निचोड़ा निचोड़ लिया उतना।
मैं वही वाली रश्मि हूँ <laughs> जो दुकान पे इतना एकदम टिप टॉप होके जाती हूँ और मेरा हाल घर में रह रह के ऐसा हो चुका है, जो कि नॉर्मल सी बात है। पहले मैं ऐसा नहीं है कि घर में मैं ऐसे ही रहती थी। और सच बताऊँ, बिंदी भी ना मैं अधिकतर कभी-कभी वीडियो शुरू करने के लिए लगाती हूँ। वैसे मैं लगा के रखती हूँ बिंदी। बिंदी लगाना मुझे सच बताऊँ, बिंदी लगाना मुझे सच में बहुत ज़्यादा पसंद है। पर कई बार ऐसे होता है ना, आपका दिल नहीं कर रहा होता है, बट आप वीडियो शुरू कर रहे हैं बिना बिंदी के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, तो इस वजह से बिंदी तो लगानी पड़ेगी। मैं जा रही हूँ किचन में, व्लॉग तो स्टार्ट हो ही गया था। चश्मा लगाते मैं ना कुछ बना रही हूँ। मैंने ना एक वीडियो देखा, मतलब एक शॉर्ट देखा, और उसमें मैंने देखा कि वो जो होते हैं ना मखाने, शक्कर या गुड़, उसमें उनको करा मीठा मीठा करके एकदम मीठा मीठा हो गया। तो विपिन गए हैं शॉप पे, इन्हें लेकर आए थे गुड्डू को। तन्मय तो स्कूल नहीं गया क्योंकि उसकी कल से तबीयत ख़राब है। कल गया था, उसकी मैडम ने उसे वापस भेज दिया था और बोला था कि बेटा कल या एक दो दिन तुम रेस्ट करो, आना मत, वर्क सेंड हो जाएगा। तो हमने उसको नहीं भेजा, कल भेजेंगे। वैसे वो ठीक है, पर मैंने कहा यार पता चला स्कूल में फिर कुछ ऊपर नीचे हो गया, मैम बोलेंगे कि यार कल भी वापस भेजा, तो इसलिए आज उसको नहीं भेजा। और थोड़ा वॉमिटिंग वगैरह होती है तो फिर ना थोड़ा वो आ जाती है, वीकनेस आ जाती है।
तो मैंने कहा चलो छुट्टी कराते हैं आज इसकी। अब मैं आपको ना कुछ मीठा खिलाने वाली हूँ। तो मैंने एक शॉर्ट देखा था, उसमें मैंने ये रेसिपी देखी थी, तो मेरा भी मन कर गया बनाने का। बहुत इजी सी है, उसमें कुछ नहीं करना है, कोई वो नहीं है कि बहुत बड़ी चीज़ है। बट विपिन को इस तरह की चीज़ें पसंद है, तो ये मैं बना विपिन के ले रही हूँ। कड़छी नहीं दिख रही मेरे को। और मैं आपको बता दूँ, मेरे कमर में दर्द, मेरे हाथ में दर्द, मेरे पैरों में दर्द, दर्द ही दर्द, क्योंकि आदत ही नहीं है इतना काम करने की जितना मैं आजकल कर रही हूँ पिछले तीन से चार दिन से, तीन चार दिन से। तो भाई दर्द वर्द होना तो लाजमी है ही है।
तो फिर मैं यहाँ पे वही बनाने लगी थी जो कि मैंने आपको बताया था कि मैंने एक शॉर्ट देखा था। ये हर साल सर्दियों में इस तरह के शॉर्ट्स आते हैं, शक्कर या गुड़ को लो, उसको पिघलाओ और उसमें आप मूंगफली डाल दोगे तो वो मूंगफली वाली गज्जक बन जाती है, मुरमुरे डाल दोगे तो वो वाली गज्जक बन जाएगी। और अगर आप इसमें मखाने डाल रहे हो, क्योंकि ये भी मैंने देखा है, तो ये भी स्वाद लगते हैं। तो यहाँ पे बस मैं जो है बना रही हूँ। विपिन को मीठा बहुत पसंद है, मीठा मुझे भी बहुत पसंद है, लेकिन एक होता है कि मीठे में आपको सिर्फ रसगुल्ले खाने हैं और कुछ अलग से मीठा ज़्यादा पसंद नहीं होता है। और एक मीठे के शौकीन वो होते हैं जिनको कैसा भी मीठा दो उनको पसंद आता है, तो विपिन उनमें से ही है। तो वो बनाया था। उसके बाद जो किचन विचन समेटना था, दोपहर का खाना वगैरह हुआ था, वो सारी चीज़ें करी, कपड़े वगैरह समेटे धोए हुए। उसके बाद मैं आके लेट गई थी, थोड़ी देर सोई भी, थोड़ी देर फ़ोन देखा। उसके बाद मेरे हाथ में दर्द हो रहा था, साढ़े छः का टाइम होगा लगभग, किचन में जाना है। तो मैंने कहा पहले मैं थोड़ा सा मूव लगा लेती हूँ, हाथ में कुछ ज़्यादा ही दर्द हो रहा था, या तो वो मूली निचोड़ी है और फिर पोछा भी काफ़ी हो जाता है, चार कमरे, एक रसोई, तीन बरामदे, क्योंकि मैं बाहर तक पोछा लगाती हूँ डेली, जो मेरा गेट है वहाँ तक पोछा लगाती हूँ, तो फिर काफ़ी सारा हो जाता है। और उसके बाद मूली निचोड़ना मतलब बहुत ज़्यादा, पता ही होगा मूली निचोड़ने में बहुत ताकत लग जाती है, जान लग जाती है, तो शायद उस वजह से दर्द हो गया होगा। तो मूव लगाई, उसके बाद क्या करना था, किचन में तो आना ही था। बोल रही थी खुशी की मैं बना देती हूँ, पर मैं क्या करती बैठे बैठे, फ़ोन देखने का भी मेरा ज़्यादा मन नहीं होता है, क्योंकि फ़ोन में ना आप यूट्यूब ऑन करो, वहाँ पे कुछ अजीबो-गरीबी चीज़ें चली रहती हैं, तो वो देखना, फिर माइंड में पता है आपके भी वही सारी चीज़ें आती हैं, जैसा आप देखते हो वैसा आपके दिमाग में आता ही आता है, चाहे एक परसेंट आए, तो क्यों देखना जब गलत चीज़ें दिमाग में आए तो। और तो फिर मैंने कहा नहीं मैं फ़ोन तो नहीं देखूँगी, मैं खाना बनाऊँगी किचन में जाके, और मेरा इतना भी दर्द नहीं है कि मैं खाना ना बना सकूँ। और दर्द तो हो ही रहा है, चाहे आप बैठो चाहे आप काम करो, तो इससे बेहतर है कि काम कर लो।
बैठे बैठे ज़्यादा फील होता है। तो मैंने मेथी धोई आकर के और जो दो चार बर्तन थे वो किए और मेथी धो के साइड पे रख दी है। मूली की भुर्जी की तैयारी मैंने दोपहर में ही कर दी थी, वो भी बनेगी। क्योंकि दोपहर में क्या था, वो बनी नहीं थी भुर्जी। कई बार होता है ना, एक कटोरी कुछ पड़ा है, एक कटोरी कुछ पड़ा है तो उससे दोपहर का हो जाता है। मेन होता है सुबह में और रात में। तो यहाँ पे बस मैं ये दोनों चीज़ें करने वाली हूँ। पराठे भी बनेंगे मेथी के और मूली की भुर्जी भी बनेगी, क्योंकि बच्चे मूली की भुर्जी नहीं खाएँगे। मूली की भुर्जी सिर्फ हम तीन लोग ही खाएँगे, मैं, खुशी और विपिन। पराठे जो हैं गुड्डू तन्मय की वजह से बन रहे हैं। हाँ, खा चाहे कोई भी ले इनको, लेकिन उन दोनों को ये रहता है कि फिर क्या खाएंगे। हालांकि वो लोग ऐसे नहीं करते कि ये चीज़ बनी है तो हम खाना ही नहीं खाएंगे। वो बोलते हैं कि हमें सॉस के साथ सिंपल पराठा दे दो या हमें अचार के साथ दे दो तो खा लेते हैं, या दही के साथ। अब आजकल तो थोड़ा मौसम आप लोगों को पता है चेंज है, तो दही तो नहीं दूंगी रात के टाइम में, सॉस या अचार दे देती। पर मैंने कहा नहीं, मैं मेथी के पराठे बनाती हूँ जब मेथी साफ़ हुई रखी है तो। तो बस पहले मेथी काट के रख दी, फिर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी थी, तेल गर्म हुआ तो प्याज और हरी मिर्च डाल दी। प्याज हरी मिर्ची भुन चुकी थी तो मैंने उसमें मसाले डालने शुरू कर दिए थे, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, ये सब डाला। और उसके बाद इनको मैं मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा भूनूंगी, हल्का सा कुछ सेकंड्स। और प्याज मुझे भुना हुआ ज़्यादा पसंद है किसी किसी चीज़ में, जिसमें जैसा रखना होता है मैं वैसा रखती हूँ। और उसमें यहाँ पे मैंने डाल दिया फिर जो भुर्जी मैंने निचोड़ के रखी हुई थी वो। पानी इसमें अभी भी काफ़ी था, विपिन होते तो और निकाल देते इसमें से पानी, पर मेरे हाथ दर्द करने लगे थे तो मैंने छोड़ दिया था इतने पे ही, मैंने कहा इतना ही ठीक है। तो बस इसको मिक्स करूँगी अच्छे से और मिक्स करने के बाद इसको मैं छोड़ दूँगी पाँच सात मिनट के लिए, ताकि इसकी अच्छे से भुनाई हो जाए। और किस किस को मूली की भुर्जी पसंद है मुझे बताना। मुझे तो खैर सब कुछ पसंद है, आलू उतना पसंद नहीं है, खा लेती हूँ, अच्छा लगता है, बट घर में बहुत बनता है तो इस वजह से मुझे उतना खास उससे वो नहीं है। फिर उसके बाद भुर्जी रख दी थी मैंने भुनने के लिए। मैंने कहा जितने ये भुनती है इतने तक मैं आटा लगा लेती हूँ। तो मेथी काट ली थी परात में, उसमें फिर आटा छान लिया था जितना चाहिए। उसके बाद जो भी मसाले हैं, नमक है, हल्दी है, मिर्च है और थोड़ा सा गरम मसाला है, मलाई ले लूँगी मैं। बहुत सॉफ्ट आटा लगता है, बहुत सॉफ्ट नरम पराठे बनते हैं, बिना मक्खन लगाए खाओ भले ही आप उन पराठों को, नरम नरम पराठे बनते हैं, बड़े टेस्टी। तो फिर मैंने इसलिए मलाई डाली है। मैं हमेशा मेथी के पराठे हों या बथुए के पराठे हों या फिर पालक वाले हों, उसमें मैं थोड़ी सी मलाई ज़रूर ऐड करती हूँ। आटे के ऊपर है कितना आटा ले रही हूँ, कितना आटा लगा रही हूँ, उसी के हिसाब से उसमें मलाई ऐड करती हूँ। तो मलाई तो ऐड करी करी है, दूध भी मेरे पास था तो मैं दूध से आटा लगा लूँगी। पानी से भी लगा सकते हैं, पर जब मेरे पास दूध था तो मैं लगा लेती हूँ दूध से ही। तो पराठा जब आटा लग गया उसको मैंने दस मिनट मुश्किल से छोड़ा होगा। तो मैंने कहा बना लेती हूँ क्योंकि उस आटे को रेस्ट देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। तो चाहे आप हाथों हाथ बना लो, लेकिन फिर भी मैं दस मिनट तो छोड़ ही देती हूँ। फिर मैंने पराठे बनाने यहाँ पे शुरू कर दिया मतलब तैयारी करनी शुरू कर दी है। चकला, बेलन, तवा और सूखा आटा, घी का डब्बा भी ले लिया है। फ्रिज में पुराना आटा था, वो निकाल लिया है, क्योंकि जो मूली की भुर्जी बनी है, उसका भी मैं पराठा बना के खिलाऊँगी विपिन को। मेरा मन ऐसे करता है विपिन के लिए मैं ये दे दूँ, उनको वो दे दूँ, क्योंकि वो थोड़े ऐसे हैं कि वो सामने से नहीं बोलते हैं कि मुझे ये पसंद है, मुझे ये खिलाओ। उनको बस मुझे ही समझ के देना पड़ता है। मैं बल्कि उनको बोलती हूँ, तुम्हारा घर है, तुम्हारी बीवी है, <laughs> तुम बोला करो। कह रहे, मेरे से नहीं बोला जाता यार, क्या मैं तो खा लेता हूँ सब कुछ। अरे सब कुछ तो सभी लोग खा लेते हैं, पर कुछ कुछ तो होता है ना कभी कभी दिल करता है। मेरा भी दिल करता है कि मेरा पति मेरे को बोले, ये बना, वो बना। नहीं बोलते, बिल्कुल नहीं बोलते। बस ये है कि मैं फिर खुद से ही देख लेती हूँ, क्या बनाऊँ, क्या नहीं। तो यहाँ पे मैंने पराठे बनाने शुरू कर दिए हैं और बच्चे तीनों अंदर बैठे हुए हैं अपनी अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। इन लोगों के टेस्ट शुरू होने वाले हैं, तन्मय, गुड्डू, खुशी तीनों के ही। तो थोड़ा थोड़ा सा तीनों पढ़ रहे हैं। आजकल तो दिन इतने छोटे हो गए हैं पढ़ाई पर, पढ़ाई का टाइम मिलता भी ऐसा भी नहीं है, दिन छोटे हुए हैं, समय वही है, घंटे वही हैं, सिर्फ अंतर आया है रात जल्दी होने का। तो बस पराठे बनाने शुरू हो चुके हैं, आप लोग भी गरम गरम खा लो, आ जाओ। हल्दी मैं इसमें रंग के लिए डालती हूँ, मुझे बड़े सुंदर लगते हैं ये पीले पीले से पराठे। वो जो सफ़ेद सफ़ेद से बनते हैं ना, अगर हल्दी हल्दी ना डालो वो अच्छे नहीं लगते। और जब आप इस तरह से आटा लगाते हो ना, तो आप अपने हॉट पॉट में रखते जाओ गरम गरम और उसको ढकते जाओ, फिर देखो आप कितने नरम पराठे निकलेंगे आपके। मैं तो हाथों हाथ दे रही हूँ इन लोगों को, विपिन दे दे के आएंगे क्योंकि बच्चे अंदर पढ़ रहे हैं, तो तीनों को प्लेट देनी शुरू कर देंगे। तीनों को खिलाऊंगी पराठे, जिसको जो खाना है, भुर्जी खानी होगी भुर्जी खा लेंगे, पराठा खाना होगा पराठा। तो मैंने मक्खन भी रख दिया है क्योंकि फ्रिज में था, अगर नहीं होता तो मैं नहीं मंगाती क्योंकि मैंने मलाई डाली हुई है। बच्चे हैं यार, बच्चे खाएं पिएं अच्छे से, सही रहता है। आगे जाके तो इनको भी अपनी हेल्थ की दस चीज़ें हो जाती हैं, ध्यान रखते हैं। तो यहाँ पे ये भाई साहब अपनी बुक्स वगैरह लगा रहे हैं, सुबह के लिए बैग वगैरह लगा रहे हैं। तो बच्चों को पराठे खिला दिए थे, उसके बाद ये वाला पराठा मैं विपिन को फोल्ड करके दूंगी और दूसरा उनका मैं मूली का बना रही हूँ भर के, जो कि ये चकले पे है। तो ये वाला भी उनको खिलाऊंगी क्योंकि उनको पसंद है, बस कहते नहीं हैं। जैसे मैंने बनाने से पहले पूछा कि आपके लिए मूली का भी बना दूँ भुर्जी का, कि नहीं नहीं मैं तो ऐसे ही सिंपल उसके साथ रोटी खा लूँगा। मैंने कहा नहीं मैं खिलाऊंगी। पसंद उनको बहुत है, बस वही है कि उनको लगता है मैं बड़ी परेशान हो जाऊंगी। अरे क्या परेशान होना है इसमें।
तो ये बनाया थोड़ा मुश्किल बनता है क्योंकि देखो उसमें पानी तो है ही और मेरे से उतना टाइट नहीं निचड़ा था, तो पानी निकला था उस मतलब था उसमें मॉइस्चर। तो यहाँ पे बस मैंने ये वाला पराठा भी बना लिया। उसके बाद विपिन ने सिंपल रोटी बोली थी कि मेरे लिए अब दो दो सिंपल रोटी बना देना, तो उनकी सिंपल रोटी बनाई थी और मैं भी जो है रोटी लूँगी क्योंकि मुझे पराठा नहीं खाना है। एक तो मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, दूसरा जब मेरे पास सेकंड ऑप्शन है तो मैं वो वाला ऑप्शन चुनूँगी, पराठे वाला नहीं चुनूँगी, फिर मेरी ना दिक्कत हो जाती है बहुत ज़्यादा और आजकल मुझे हो भी रही है। मैं जो ये आपने देखा होगा मैं खूब छक्के खाती हूँ चीज़ें, मैंने कभी ये नहीं करा कि मैं डाइटिंग पे हूँ, ये हूँ वो हूँ, मैं बढ़िया तरीके से खाती पीती हूँ। त्यौहार आते हैं, त्यौहार फुल इंजॉय करती हूँ, मीठा खाती हूँ, लेकिन अभी जब मेरी हेल्थ का थोड़ा मुझे दिक्कत हो जाती है फिर मैं ध्यान देना शुरू कर देती हूँ। तो मैंने एक रोटी ली है, रोटी मैं और नहीं लूँगी, सब्जी ले ली है ज़्यादा और साथ में छाछ ले ली है, तो ये खाऊंगी। और अपना ध्यान सबको रखना चाहिए, आपको भी रखना चाहिए। इससे पहले कोई शिकायत आए बॉडी में उससे पहले अपना ध्यान रखो। हर बार कुछ प्रॉब्लम होती है तभी हम लोग सोचते हैं, लेकिन ऐसे नहीं करना चाहिए, पहले ही सोचे तो प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलो कल मिलते हैं, बाय बाय।